इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा आप लोग किस तरह से WhatsApp Pay में अपना एक नया बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आपको प्ले स्टोर में जाके व्हाट्सएप ऐप को लेटेस्ट वर्जन है अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद व्हाट्सएप ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर में मिलता है आपको थ्री डॉट, थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पेमेंट्स। पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करना है। पेमेंट पे क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप पहले से इसको यूपीआई सेट करके रखे हैं तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, और आप यूपीआई सेट करके नहीं रखे हैं आपको बताएगा जो सिम वेरीफाई करने के लिए, तो सिम वेरीफाई करके आप ये प्रोसेस को नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद इधर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड पेमेंट मेथड। इधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो बैंक है वो चूज कर लेना है, यानी जो नया बैंक अकाउंट आप ऐड करना चाहते हैं। तो मैं State Bank of India choose करना चाहता हूँ तो स्टेट बैंक को चूज कर लेता हूँ। इसके बाद फाइंड your bank account इस तरह का इन्फॉर्मेशन आएगा तो आपको कुछ टाइम वेट करना है। इसके बाद देखिए इधर अकाउंट आ चुका है। उसके बाद डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करने के बाद देखिए आपका जो अकाउंट है ये अकाउंट आ चुके हैं। अभी क्या करना है, ये अकाउंट को आपको डिफॉल्ट करना है, यानी आप इस अकाउंट से पेमेंट ट्रांसफर करना चाहते हैं और नहीं तो पेमेंट जब रिसीव होगा तब इस अकाउंट में लेना चाहते हैं तो आपको इसके लिए डिफॉल्ट करना पड़ता है। एक बार बैंक के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा set as default. Set as default के मतलब होता है किसी भी टाइम पे कस्टमर आपको पेमेंट करेगा, कस्टमर बताइए आपका फ्रेंड रिलेटिव कोई भी पेमेंट करेगा तो आपका ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में रिसीव होगा। ये डिफॉल्ट अकाउंट हो चुका है आपका। देख सकते हैं payment method set as a default. तो इस तरफ से आप अपना एक नया बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा तो ये State Bank of India default हो चुका है। तो इसी तरफ से आप एक नया बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। अभी आप किसी को भी पेमेंट करेंगे और किसी को भी आप रिसीव करेंगे तो पहले आपको ये दिखाया जाएगा। मैं आपको एग्जाम्पल की तरफ से मैं आपको दिखाऊंगा। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, इधर जो अटैच जो फाइल है इधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पेमेंट पे क्लिक करना है। पेमेंट पे जब आप क्लिक करेंगे कुछ टाइम वेट करना है। इसके बाद देखिए इधर ये जो बैंक से पेमेंट होगा बता रहा है, ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से पेमेंट होगा बता रहा है। बट ये जो स्क्रीन है सिक्योरिटी रीजन के लिए आप देख नहीं पा रहे हैं शायद, बट इसका साइड में आप इसका फोटो खींच के हम डाल देंगे, वो आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं एक रुपया पेमेंट करता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे तो मैं आपको बताऊंगा तो ये भी आपको बताएगा जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से ये पेमेंट आपका अकाउंट से जाएगा। आप चाहते हैं तो इधर क्लिक करके आपका बैंक अकाउंट जो है वो चेंज कर सकते हैं। तो मैं इधर पेमेंट सेंड पेमेंट पे क्लिक करूंगा। सेंड पेमेंट के क्लिक करने के बाद इधर कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका पिन जो है वो डाल देना है। तो चलिए मैं पिन एंटर कर देता हूँ। पिन एंटर करने के बाद देखिए मैं आपको बताऊंगा तो ये प्रोसेसिंग करके दिखाएगा। इसके बाद देखिए ये जो पेमेंट है सक्सेसफुली हो चुका है और इधर देख सकते हैं ये स्टेट बैंक के साथ हुआ है, यानी ये स्टेट बैंक से आपका बैलेंस जो है डिटेक्ट हुआ है। इसी तरह से आप अपना बैंक अकाउंट को डिफॉल्ट करके यूज कर सकते हैं और एक नया अकाउंट ऐड कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दूसरों को शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।